हेलो क्लास ट्वेल्थ, आज हम हमारे haloalkane and haloarenes का जो लास्ट वीडियो है उसको डिस्कस करने जा रहे हैं हमारे, जो कि रिएक्शन है हमारी रिएक्शन विथ मेटल्स। हम यहाँ पे भी haloarenes पढ़ रहे हैं तो रिएक्शन विथ मेटल्स ही haloarenes वाली है। अगर आपने haloalkanes वाला वीडियो देखा होगा तो haloalkanes के भी जो रिएक्शन मेटल्स है लास्ट रिएक्शन में वुर्ट्ज़ रिएक्शन के बारे में डिस्कशन किया गया। जैसे कि आपको वहाँ पता होगा कि Na था एंड वो Cl के साथ रिएक्शन करके NaCl बना लेता है एंड then जो दो ग्रुप होते हैं वो आपस में ज-, कुछ ज्वाइन जाते हैं, राइट। सो वैसे ही कुछ रिएक्शन यहाँ पर भी हमें देखने को मिलेगी। सो फर्स्ट एक हम यहाँ बेंजीन रिंग बनाते हैं, सॉरी हम क्लोरोबेंजीन बना रहे हैं। सी यू कैन सी है यहाँ पे मैंने एक ग्रुप बनाया, बेंजीन ग्रुप है जिसके साथ एक हैलोजन लगा हुआ है, राइट। कोई भी हैलोजन हो सकता है हमारे यहाँ पे। इसकी रिएक्शन करवाते हैं Na N R X. R X क्या है हमारा अल्काइल ग्रुप है जिसके साथ कोई भी यहाँ पर, अ, जिसके साथ हमारे यहाँ पे कोई हैलोजन लगा हो सकता है। सो बेटा होता क्या है, जो कि आपको ये Na दिखाई दे रहा है, ये Na मेनली अगर मैं बैलेंस करने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे मैं 2 लगा देती हूँ Na एंड यहाँ पे दो हैलोजन ग्रुप यहाँ पर क्या लगे। अगर फॉर एग्जांपल Cl है, जो कि हम डिस्कस अभी हम कर लेंगे कि अगर Cl लगा होगा तो रिएक्शन कैसे होगी। सो ये मेनली क्या बनेगा, टू एन ए एक्स बन जाएगा बिकॉज दो यहाँ पे हैलोजन यहाँ पे मौजूद है, ठीक है बेटा। एंड जो यहाँ से H, यहाँ पे जो X है वो जो रिलीज़ हुआ अलग हो गया है, वहाँ पर क्या बनेगा, ये आर ग्रुप वहाँ पर जाकर अटैच हो जाएगा and they will form structure like this, ठीक है। वन मोर थिंग, जो रिएक्शन हो रही है वहाँ पर एक कैटलिस्ट यूज़ करना है जो कि है हमारा diether. In the presence of diether ये रिएक्शन होती है। ऐसी ही रिएक्शन आपने पहले भी देखी होगी जहाँ पर आपको याद होगा सी एस थ्री सी एल इधर लिखा था, सी एस थ्री इधर और टू एन ए लिखा था। मैंने सी एल रिएक्शन कर लेता है एन ए से और वो एन ए सी एल के फॉर्म में बना लेता है, ठीक है। तो ये एक डिस्कस मेन रिएक्शन थी, इसको अब हम एक एग्जाम्पल के थ्रू यहाँ समझते हैं। ओके, सो ये एक हमारा क्लोरोबेंजीन है, इसकी रिएक्शन हम एन ए और C S three C L से करवा रहे हैं in the presence of diether. So बेटा होता क्या है, जो ये आपका एन ए है, ये एन ए रिएक्शन कर लेगा with our this group and this group, ठीक है, दोनों क्लोरीन से रिएक्शन कर लेगा and they will form two N A C L, ठीक है। तो टू एन ए सी एल यहाँ पे बन जाता है एंड ये जो सी एस थ्री ग्रुप यहाँ से रिलीज़ हुआ है वो जाकर रिप्लेस कर देता है हमारे सी एल को, यानी सी एल की जो प्लेस है वो उसको ले लेगा, ठीक है बेटा। ओके, सो इस तरीके से एक आपको रिंग यहाँ पे दिखाई देगी। जो रिंग है, अगर मैंने आपके से पहले भी रिएक्शन बताया था कि अगर किसी बेंजीन रिंग में सी एस थ्री लग जाता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, टाइलोइन बोलते हैं। तो ये एक टाइलोइन यहाँ पर बनेगा, ठीक है। सो जैसे कि आपने देखा यहाँ पे कि number of C S three carbon के ही नंबर को क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहे हैं। सो वो रिएक्शन में आपको पहले भी याद होगा कि नंबर ऑफ कार्बन्स क्या होते हैं, बढ़ जाते हैं। अगर सी एस थ्री है तो एक और सी एस थ्री जुड़ गया, सी टू एच फाइव को और C S two same same अगर हो तो वो बढ़ते जाते हैं, राइट। सो वैसे यहाँ पर क्या हुआ कि सी एल हट गया, उसकी जगह एक कार्बन बढ़ गया, तो मेनली क्या हो रहा है, नंबर ऑफ कार्बन इंक्रीज हो रहे हैं, ठीक है। ये जो रिएक्शन है आपको डिफरेंस याद रखना है कि वुर्ट्ज़ फिटिग रिएक्शन है, जो पहले वाली पढ़ी है आपने haloalkanes में, वो सिर्फ वुर्ट्ज़ रिएक्शन थी। सो वुर्ट्ज़ फिटिग रिएक्शन और वुर्ट्ज़ रिएक्शन अलग अलग है, इसके बारे में आप हमेशा याद रखेंगे। नेक्स्ट रिएक्शन है जो कि लास्ट है हमारे इस चैप्टर की, वो है हमारा फिटिग रिएक्शन।
सो जो नेक्स्ट रिएक्शन है फिडिक रिएक्शन अब अगेन आप याद रखिएगा अगर फिडिक रिएक्शन पूछी गई तो वो इस रिएक्शन की बात करें ना कि वुर्ट्ज़ फिडिक रिएक्शन की, ठीक है। सो इस रिएक्शन में बेटा होता है क्या है, जो हमारी एक ये बेंजीन रिंग है क्लोरोबेंजीन, इसकी रिएक्शन हम करवा रहे हैं एन ए के साथ and in the presence of diether. यहाँ पर टू लिखा हुआ, अगर आप एन सी आर टी देखेंगे तो यहाँ पर टू है, मतलब two moles of benzene ring chlorobenzene की, क्लोरोबेंजीन या फिर जो भी हेलाइड बेंजीन है उनके बारे में यहाँ पर हम यूज़ कर रहे हैं। इन द फॉर्म होगा क्या, इसमें क्या हो जाएगा टू एन ए एक्स, तो बहुत ईजिली यहाँ से रिमूव होकर हट जाएगा और ये जो दो बेंजीन रिंग है बेटा वो आपस में ज्वाइंट हो जाएंगी and they will form structure like this, ठीक है। एक ऐसा स्ट्रक्चर यहाँ पर बनता है जिसे हम डायफिनॉल यहाँ पर बोलते हैं। सो, एक डायफिनॉल यहाँ पे बनता है। अगर इसको मैं थोड़ा सा और क्लियर करने की कोशिश करूँ कि ये कैसे बना है, सो, जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है जस्ट बेटा अगर इस तरीके से रिंग भी बनी है तब भी ओके, मैंने बस बताया कि यहाँ सामने सामने रहेगा तो समझने में थोड़ा आसानी होगा आपको। सो, जैसे कि यहाँ पे एन ए लिखा हुआ है, ये सी एल है, ये सी एल है, ये सब आपस में रिएक्शन करके यहाँ पर क्या निकाल देंगे, टू एन ए सी एल निकल जाएगा। एंड जो ये रिंग है बेटा वो इस रिंग के साथ रिएक्शन कर लेगी, ठीक है। एंड ये दो रिंग आपस में क्या हो जाती हैं, ज्वाइन हो जाती हैं। ओके, सो अब ये आपको समझ में आया कि ये क्या स्ट्रक्चर कैसे बना कि टू रिंग्स का यूज़ कर रहे थे यहाँ पर, एक रिंग यहाँ लगी, एक रिंग यहाँ और एक दोनों एन ए से रिलेट करती है, तो दोनों एन ए से एन ए ने सी एल को रिप्लेस करके, I mean to से कि जो एन ए है वो दोनों सी एल के साथ रिएक्शन कर लेगा and form N A C L and वहाँ से रिलीज हो जाएगा एंड then दो रिएक्शन तो आपस में ज्वाइंट हो जाएंगी, दो बेंजीन आपस में ज्वाइंट होके डाइफिनाइल स्ट्रक्चर यहाँ पे बना लेती हैं। सो, जो रिएक्शंस का जो भी पार्ट है बेटा आपके इस चैप्टर का वो यहाँ से कंप्लीट होता है। आफ्टर this chapter part यहाँ पर कुछ कंपाउंड्स के बारे में बताया गया है, उन, उनकी कुछ यूटिलिटी के बारे में यहाँ पर डिस्कस किया गया है। सो, जो लास्ट पैराग्राफ है इस बुक का जो कि यहाँ पे मैंने लिख दिया है यहाँ पर in a very short form, poly halogen compounds के बारे में यहाँ बताया गया। तो पहला यहाँ पे लिखा हुआ है डाइक्लोरोमेथेन। डाइक्लोरोमेथेन वैसे बेटा यूज़ किया जाता है एज अ सॉल्वेंट की तरीके से। मैं यहाँ पे सब डिस्कस नहीं कर, लिख नहीं रही हूँ प्रॉपर, आपके पास बुक होगी, आप जब उस बुक में पढ़ेंगे तो आपको बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा कि यूजेस बताए गए हैं उनके, कुछ कुछ हार्मफुल इफेक्ट यहाँ पर डिस्कस किए गए हैं। सो डाइक्लोरोमेथेन की बात करें तो एक सॉल्वेंट के तरीके से यूज़ किया जाता है, पेंट रिमूवर है वो, ड्रग्स यानी कि कुछ मेडिसिन बनाने में यूज़ किया जाता है, बट बहुत सारे इनके हार्मफुल इफेक्ट भी हैं। अगर ज़्यादा यूज़ किया जा सकता है, किया जाए इसका ज़्यादा उसके आप कांटेक्ट में आएंगे तो तो जो हमारा जो नर्वस सिस्टम होता है बॉडी का वो भी क्या हो सकता है बेटा, इफेक्ट हो सकता है, नर्वस सिस्टम को प्रॉपर तरीके से ये हार्म कर सकते हैं। ऑल्सो हमारी स्किन के लिए अच्छा नहीं होता, अगर हमारे स्किन पे डायरेक्ट गिर जाए, कॉन्टैक्ट स्किन के ऊपर लग जाए तो वो क्या हो सकती है, स्किन बर्न हो सकती है। ऑल्सो फॉर्म सम आ, क्या डिज़ीज़ जैसे कि विज़न में प्रॉब्लम हो सकती है, हेयरिंग में प्रॉब्लम हो सकती है। तो ऐसे बहुत सारे रोग के अभी क्या होते हैं, ये कॉज करते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट जो हमारा है ट्राइक्लोरोमेथेन, जिसका हम क्लोरोफॉर्म भी कहते हैं। क्लोरोफॉर्म आपको पता होगा कि अगर आप इसमें स्मेल कर लेंगे तो बेहोश हो जाएंगे, यानी सर्जरीज़ के बगैर मैंने एनेस्थीसिया देखने के लिए इसको यूज़ किया जाता है। बट अब इसके थोड़े से टॉक्सिक इफेक्ट को भी देखा गया है, सो जिसकी वजह से अब इसको यूज़ करना थोड़ा कम किया गया, दूसरी जब चीज़ों को यूज़ किया जाता है। और अगर ये अगेन बेटा हमारे लिए क्या होते हैं, ज़्यादा हेल्पफुल नहीं होते। आपको इसे अगर आप इसे इनहेल कर रहे हो तो एक हेडेक जैसी सर दर्द की हमेशा लगी रहेगी, आपको फटीग की प्रॉब्लम हो जाएगी, हमेशा थकान लगी रहेगी। बहुत पॉइजनस गैस भी होती है ये। अगर अगर ये क्लोरोफॉर्म ऑक्सीजन से रिएक्शन कर ले एंड ऑक्सीजन से रिएक्शन करने के बाद ये पॉइजनस हो जाती है, so it is not very good. And of course जो हमारे इंटरनल ऑर्गन्स हैं जैसे कि हमारा लीवर है, किडनी है, इनको भी क्या करता है, बहुत ज़्यादा अफेक्ट करते हैं हमारे ट्राइक्लोरोमेथेन। ट्राई आयोडोमेथेन की बात करें तो ये भी आ, क्या है, एक एंटीसेप्टिक की तरह यूज़ किए जाते थे बेटा, बट अब इनको भी प्रॉपर यूज़ नहीं किया जा रहा, दूसरे सब्सटेंस को यहाँ पर यूज़ किया जाता है, ठीक है। टाई ट्राई क्लोरो टेट्राक्लोरोमेथेन की यहाँ बात की जा रही है। टेट्राक्लोरोमेथेन बेटा यूज़ किया जाता है as a cleaning food, food की तरीके से मैन्युफैक्चरिंग जब आप कुछ बना रहे हैं, मेटल्स को बना रहे होते हैं या फिर सम अदर केमिकल्स की जब मैन्युफैक्चरिंग की जाती है तो उनमें एज ए सॉल्वेंट यूज़ किया जाता है ताकि उनको हम क्या कर सकें, प्योरीफाई कर सकें, साफ़ कर सकें, क्लीनिंग कर सकें इन शॉर्ट। बट अगेन ये भी बहुत ज़्यादा एक्सप्लोजिव फॉर्म में है, बहुत ज़्यादा हम उसके कॉन्टैक्ट में जा रहे हैं, सो लीवर कैंसर होने की प्रोबेबिलिटी रहती है। ऑलवेज आपके सर दर्द होता रहेगा, डिजीनेस रहेगी, बेचैनी लगती रहेगी, हेड सर दर्द होता है, वॉमिटिंग ज़्यादा होती है। एंड अगर बहुत ज़्यादा आप उसके सी सी एल फोर के कॉन्टैक्ट में जाएंगे सो हमारा जो हार्ट बीट है बेटा वो स्टॉप भी हो सकता है, या फिर हार्ट बीट की जो रेगुलेशन है, अप डाउन्स जो होते रहते हैं उनको भी क्या करता है ये फ्लक्चुएट कर सकता है। एंड ऑल्सो टेट्राक्लोरो सी सी एल फोर आप रिस्पॉन्सिबल है for the irregulation of the ozone layer. जो ओजोन लेयर में आप डिप्लीशन देख रहे हैं जिसकी वजह से धीरे धीरे क्या हो जा रहा है, ओजोन लेयर में क्या हो रहा है, होल हो रहा है और जो यूवी रेज है वो ज़्यादा पहुँच रही हैं, तो उसका एक रीज़न हमारा सी सी एल फोर भी है। नेक्स्ट यहाँ फ्रोन्स को डिस्कस किया गया। फ्रोन्स ऑल्सो कंपाउंड है ये बेटा, स्वार्ट्स रिएक्शन के बाद बनाए जाते हैं, बट ये भी बेटा बहुत अच्छे नहीं होते। ऑल्सो जो हमारा नेचर है उनको इनबैलेंस करने में इसका भी एक थोड़ा सा रोल प्ले है। एंड मेनली जो रेफ्रिजरेटर्स होते हैं, जो ठंडे प्लेसेस हैं, उनमें ज़्यादा यूज़ करते हैं। ज़्यादा टॉक्सिक नहीं है, अनरिएक्टिव भी होती है, बट ऑफकोर्स जो हमारा नेचर है, नेचुरल एक बैलेंस है, उसको ऑफकोर्स अफेक्ट करती है। डीडीटी जिसके बारे में आप अगर बुक में देखेंगे बहुत कुछ बताया गया है कि ये कैसे किसने डिस्कवर किया, इसको कहाँ पे बताया गया। फार्मासिस्ट हैं पाल मिलर, इन्होंने स्विट्ज़रलैंड में इसे डिस्कवर किया था। सो मेनली क्या होता है, ये यूज़ किया जाता है एज अ पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड्स की तरह यूज़ किए जाते हैं। बट बेटा ये बहुत एक स्ट्रॉन्ग केमिकल है, ये जो मॉस्किटोज़ हैं या फिर माइक्रोब्स हैं उनको किल करने के लिए यूज़ किया जाता है। बट हमेशा जैसे कि आप भी पढ़ रहे हैं कोरोना, that's corona, ये कोई नई बीमारी नहीं है, पहले से भी थी। अगर आप जूलॉजी की ट्वेल्थ की बुक्स देखेंगे तो उसमें बताया गया है इसके बारे में। सो ये क्या होता है कि हर एक जो वायरस है वो अपने, अगर आप उस पर बहुत ज़्यादा केमिकल्स का यूज़ करते हैं तो वो अपने अंदर एक रेजिस्टेंस पावर को डेवलप कर लेता है। एंड जैसे ही वो रेजिस्टेंस पावर डेवलप होती है वो ज़्यादा एक्टिव हो जाता है, ठीक है। तो वैसे डी डी का भी, डी डी का, डी डी टी का भी रोल है कि जो जानवर उसे खा लेते हैं या फिर जिन माइक्रोब्स के लिए यूज़ किया जाता है वो वो इनके अगेंस्ट ऑलवेज क्या कर लेते हैं, एक रेजिस्टेंस पावर बना लेते हैं। एंड ये बहुत हैवी है, हैवी इन द सेंस जो हमारे बॉडी में फैट्स होते हैं वो उनके साथ क्या कर लेता है बेटा, एक कंपाउंड बना लेता है। एंड बहुत धीरे धीरे बहुत मतलब बहुत जल्दी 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 बहुत जो हमारा मेटाबॉलिज्म है उसको बहुत ज़्यादा अफेक्ट कर देता है। तो मेटाबॉलिज्म बहुत धीरे हो जाती है, फैटी एसिड ज़्यादा इन्वॉल्व होता रहता है, जो डाइजेशन का रेट है उसको डिक्रीज़ कर देता है। डीडीटी की वजह से जो वाटर है, जैसे हमारा एक्वेटिक सिस्टम होता है वहाँ पर ऑक्सीजन के लेवल को ये गिरा देता है, जिसकी वजह से एक्वेटिक एनिमल्स भी काफ़ी अफेक्ट होते हैं। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप, आप चाहो तो इसमें से डीडीटी को, क्लोरोफॉर्म को ज़्यादा अच्छे से पढ़ लें, because ये ज़्यादा इन वेरी शॉर्ट फॉर्म के फॉर्म में पूछे जा सकते हैं। सो फ्रॉम here हमारा जो चैप्टर टेन है वो कंप्लीट हो चुका है।